अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैर से होंगे। दोस्तों, ये हमारे पास एक electricgrinder है। जब हम इसका स्विच लगाते हैं तो ये ऑन नहीं होती, तो हम इसे देख लेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, अगर आपको ये पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ और channel को subscribe कीजिएगा। तो आइए इसको देख लेते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले मैं इसका यहाँ पे स्विच लगा लेता हूँ आपके सामने। तो स्विच लगा के इसकी पावर ऑन करते हैं, पावर ऑन करके इसको चेक करते हैं। तो ये जो है स्विच है इसका भी बैक साइड पे, ये ऑन ऑफ का स्विच है। तो ये मैंने इसको ऑन कर दिया है, लेकिन ये आप देख सकते हैं कि ग्राइंडर बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रही, तो ये बिल्कुल नहीं चल रही। तो हम इसको देख लेंगे कि इसको जो है वो क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए स्विच भी ऑन है, इसके पीछे से ये पावर सप्लाई भी आ रही है और यहाँ भी आप देख लें। तो हम दोस्तों इसको देखते हैं कि हमने इसको जो है वो क्या करना है। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जब भी कोई ऐसा मसला हो तो ये आपकी ग्राइंडर अगर ऑन ना हो रही हो तो ये आपका ना कार्बन का प्रॉब्लम होता है। इसके जो हर मोटर के अंदर जो कार्बन होते हैं उसके उनसे जो है ना इस मोटर का सर्किट कंप्लीट होता है। तो अगर वो ख़राब हो जाए तो ये आपका प्रॉब्लम आता है। तो हम इसकी बैक साइड से इसके जो है वो स्क्रूज़ खोल लेते हैं, इसका बैक कवर उतार लेते हैं। तो ये आप इसके वैसे ऊपर जो कार्बन के सिर्फ कवर लगे हुए हैं अलग से, वहाँ से भी आप इसको कर सकते हैं, लेकिन साइड से मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको ये आसानी से नज़र आ जाए। तो इसकी थोड़ी सफाई कर लेंगे, काफ़ी गंदी हुई है अंदर से। तो इसका स्विच मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। ये आप देखें कि ये स्पार्किंग कितनी ज़्यादा हो रही है इसमें। ये लेफ़्ट साइड पे जो है ना वो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हो रही है और इस साइड पे नहीं है, राइट साइड पे। तो दोस्तों हम इसका जो है ये कार्बन वाले कवर हैं ऊपर आपको ये नज़र आ रहे हैं, आप इनको बिल्कुल अलग से भी खोल सकते हैं बैक कवर खोलने के बगैर खोलने के बगैर। तो इनको हम ऊपर से उतार लेते हैं। इसी तरह जो है वो दूसरी साइड वाला कवर जो है इसका कार्बन का प्लास्टिक का, उसको भी उतार लेते हैं। तो कवर दोस्तों मैंने दोनों उतार लिए हैं। तो इसके अंदर आप देखें तो ये आपको इसका ये पतरी से एक नज़र आ रही है लोहे की। तो इसको हम जो है यहाँ पे इससे साइड पे करके इसके कार्बन को बाहर निकालेंगे और बाहर निकाल के देखेंगे कि इसको क्या प्रॉब्लम है। तो इसको जो है वो पतरी को आप एक साइड पे कर दें थोड़ा सा, ताकि आपके कार्बन जो है वो आसानी से बाहर आ सकें। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये अंदर आपको कार्बन इसके अंदर नज़र आ रहा होगा, उसके ऊपर गर्द वगैरह पड़ी है। तो ये इसका कार्बन है। तो ये कार्बन के ज़रिए जो है ना इस मोटर का वो आर्मेचर के साथ ही अटैच होता है, तो इसका सर्किट कंप्लीट होता है। जब हम इसका स्विच ऑन करते हैं तो फिर ये ऑन होती है। तो ये आप देख सकते हैं ये वाला कार्बन हमारा बिल्कुल ठीक है, ये इसके ऊपर कोई आपको जले हुए के निशान नज़र नहीं आ रहे होंगे। जबकि दूसरा कार्बन मैं निकालूंगा तो जिस तरह की ये स्पार्किंग कर रहा है तो मुझे उम्मीद है कि वो जला होगा लाजमी। तो उसको भी मैंने निकाल लिया है इसी तरह से। तो आप देख सकते हैं इन दोनों के अंदर फ़र्क। तो ये दूसरे वाला कार्बन जो है ना ये आपको जला नज़र आ रहा है। तो दोस्तों आपने इसको दीवार के साथ रगड़ लेना है अच्छी तरह से, या रेगमाल की मदद से रगड़ लें तो ये ऊपर से इसका जला हुआ हिस्सा साफ़ हो जाएगा। मैंने रगड़ लिया इसको, तो वो बिल्कुल भी आपको इसमें कोई पैसा भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो सिर्फ आपने थोड़ा सा इसको रगड़ना है और रगड़ के जो है ना आपने इसको यहाँ पे फिट कर देना है। तो इस मसले के साथ जो है ना दोस्तों आपकी ग्राइंडर बाज़ दफ़ा तो बिल्कुल भी ऑन ही नहीं होती, और जब ऑन होती है बाज़ दफ़ा तो उसकी स्पीड ठीक से नहीं चल रही होती, बाज़ दफ़ा स्पीड बढ़ रही होती है, कम हो रही होती है, स्पार्किंग हो रही होती है, तो ये सारा इसका प्रॉब्लम होता है। तो दोस्तों इसके मैंने उसी तरह से ये कार्बन सारे लगा दिए हैं, जिस तरह से दोनों कार्बन मैंने लगा दिए हैं जिस तरह से मैंने इनको खोला था। तो कार्बन को जो है वो इस, इसके सुराख के अंदर रख के इसकी पतरी को जो है वो आप ऊपर कर दें। तो ये आप देख सकते हैं इसका मैंने पावर इसकी ऑन की है। तो अब जो है ना हमारी बिल्कुल भी स्पार्किंग नहीं हो रही दोनों साइड पर। तो आप जो है इसको ज़रा देख लें गौर से। तो दोस्तों इसका जो है हम ऊपर कवर लगा देते हैं, इसको उसी तरह से बंद कर देते हैं। तो ये हमारी ग्राइंडर जो है मुकम्मल ठीक हो चुकी है। तो इसका हम कवर लगा देते हैं यहाँ पे। कवर को भी आपने उसी तरह से जो है ना वो फिटिंग के अंदर लगाना है, ज़ोर आजमाई नहीं करनी, बिल्कुल आराम से। अब इसके जो है वो हम स्क्रू लगा देते हैं उसी तरह ही जैसे हम इसको खोला था। अब इसके कार्बन वाले कवर भी इसी तरह से ऊपर लगा देते हैं। आप सिर्फ इसी इन्हीं को खोल के कार्बन चेंज कर सकते हैं अगर आपका ऐसा कोई प्रॉब्लम हो तो। ये कार्बन का ही प्रॉब्लम होता है, तो उसके अलावा और कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई ऐसे कोई इन्फॉर्मेशन मिली तो चैनल को लाइक कीजिएगा। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।